प्रका-, एक किताब का प्रकाशन किया। congress को खून से बहुत ही प्यार है, शब्द से, खून की दलाली, बहुत सारी बार ऐसे शब्दों का उपयोग किया है। मैं याद दिलाना चाहता हूं, खेती का खून आप कह रहे हो, लेकिन आपने खून का खेल खेला। विभाजन के समय लाखों लोग मरे, क्या वो खून नहीं था? 84 में 3000 सिखों को दिल्ली में जिंदा जलाया गया, क्या वो खून का खेल नहीं था? भागलपुर में हजारों लोग मारे गए, क्या वो खून का खेल नहीं था? लाखों किसानों ने आत्महत्या की, क्या उनके शरीर में खून नहीं था? congress के जमाने में की। congress नेता ने आरोप लगाया कि 4-5 परिवार देश पर हावी है। देश में राज किसी परिवार का अब नहीं है, 125 करोड़ जनता का राज है। ये फर्क हुआ है। 50 साल congress ने जब सरकार चलाई तो एक ही परिवार की सरकार चली, एक ही परिवार सत्ता में रहा। तो परिवार की 4-5 लोगों की सत्ता, वो एक परिवार के ही सदस्य होते थे। वो congress का परिचय है, bjp का नहीं। नरेंद्र मोदी जी ने आम आदमी को एम्पावर किया और आज 125 करोड़ लोग की सरकार चल रही है, 125 करोड़ लोग आज सत्ता में है। मुझे सबसे आश्चर्य हुआ कि भारतीय जनता पार्टी देश की सबसे प्रमुख पार्टी है, उसके अध्यक्ष नड्डा जी ने सवाल क्या पूछे, rahul gandhi भाग गए। प्रश्नों का उत्तर नहीं आता तो कबूल करो असफलता, लेकिन उन्होंने खेती पर सवाल पूछे, उन्होंने चाइना पर सवाल पूछे, एक का भी जवाब देने के बजाय अपनी चिरपरिचित असभ्यता का परिचय देते हुए rahul gandhi ने कहा, नड्डा कौन होते हैं मुझे पूछने वाले। अरे नड्डा भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष है, सबसे बड़े पार्टी के अध्यक्ष है। देश में अनेक सभी राज्यों में, अनेक राज्यों में हमारी सरकार है, उसके प्रमुख है। वो देश के जनता के सवाल आपको पूछ रहे थे और आप सवालों से भाग रहे थे। मूल congress का खेल क्या है? ये क्यों आज प्रेस कॉन्फ्रेंस?
कल दसवां राउंड की चर्चा है। किसान और सरकार के बीच, तो कैसे भी करके वो असफल कैसे करना, क्योंकि congress नहीं चाहती कि किसान के समस्या का समाधान हो, सरकार और किसान की वार्ता सफल हो, ये congress नहीं चाहती। और इसलिए वो विरोध अवरोध ये नीति अपनाते हैं। अवरोध करना चाहते, अवरोध करते हैं, विरोध करते हैं। मैं सीधे rahul gandhi आपको सवाल पूछ रहा हूं, आज देश का किसान अगर गरीब रहा तो किनके नीति के चलते गरीब रहा? पचास साल congress ने जो विनाशकारी अर्थनीति चलाई उसके कारण किसान गरीब हुआ, उसके उपज का कभी मूल्य नहीं दिया। स्वामीनाथन कमीशन ने 2006 में अपनी रिपोर्ट सौंपी, कॉस्ट प्लस 50% का फॉर्मूला दिया। congress ने 2014 तक कभी नहीं दिया। उल्टा हर बार मैंने जब सवाल पूछा राज्यसभा में तो जवाब आया था कि ये सिफारिश स्वीकार नहीं की गई है। क्यों नहीं की? 2009 में एक बार congress ने घोषित 70,000 करोड़ की थक ये कर्ज माफी का ऐलान किया चुनाव के लिए। वास्तवता में तो 53,000 करोड़ रुपए ही उसमें लगे। मोदी जी किसान सम्मान निधि में 1,19,000 करोड़ अभी दे चुके हैं और कुल मिला के 10 साल में 7 लाख करोड़ रुपए देने वाले हैं। कहां 53,000 करोड़, कहां 7 लाख करोड़। एम्पावरमेंट किसान का। उन्होंने कहा अनाज की कीमतें बहुत महंगी होगी। कहां से सीखते हैं मुझे पता नहीं चलता। इस देश में 80 करोड़ लोगों को 2 रुपए किलो में गेहूं, 3 रुपए किलो में चावल मिलता है और कोविड के समय तो 8 महीने 80 करोड़ लोगों को फ्री में दिया। लेकिन सामान्य दिनों में भी 2 रुपए किलो गेहूं, 3 रुपए किलो चावल मिलता है। यह फूड सिक्योरिटी congress के 2014 में केवल 11 राज्यों में लगी थी।
यह आज पूरे भारतवर्ष में है, 80 करोड़ लोगों तक पहुंची है। ये मोदी सरकार का काम है। एपीएमसी अमेंडमेंट की बात congress के मैनिफेस्टो में थी, कैसे मुकर रहे हो? कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का कानून 15 राज्यों में बना जहां congress के मुख्यमंत्री थे। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का कानून congress बनाए तो अच्छा, हम बनाए तो हम संरक्षण देंगे अगर उसमें किसान को, तो गलत। और इसलिए congress के आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस उनके निराशा का प्रदर्शन है। चीन पर जवाब क्यों नहीं देते? अरुणाचल की भूमि जो गई चीन के कब्जे में किसने दी? अक्साई चीन चीन के कब्जे में कैसे गया? 2008 में चुमूर में पांगनाक और चाबजी घाटी, डेमजोक और डुग्गी, यहां अपनी सैकड़ों किलोमीटर जमीन चीन के हवाले किसने की? चीन से अपने प्राइवेट निजी ट्रस्ट को पैसा किसने लिया? दूतावास के घर जाकर कौन बैठते थे जब देश लड़ाई में था? सर्जिकल स्ट्राइक पर और एयर स्ट्राइक पर क्वेश्चन कौन उठा रहे थे? सिक्योरिटी काउंसिल की स्थायी सदस्यता जो भारत को मिल रही थी वो चीन को किसने बहाल की? सवाल बहुत है, नड्डा जी ने पूछे, उसका जवाब नहीं आपके पास, और इसलिए आप भाग रहे हो, इसलिए आरोप कर रहे हो। लेकिन congress का खेल ये नहीं चलेगा। हमारी चर्चा किसानों से जारी है और सफल होगी, हमें विश्वास है। बस यही आज मेरा विषय है। आपको कोई सवाल होंगे इस विषय पर तो पूछिए।
सर, जेपी नड्डा क्या बड़े प्रोफेसर हैं कि मैं उनके सवालों का जवाब दूं, ये कहा है राहुल गांधी।
हाँ, प्रोफेसर के सवाल के जवाब ऐसे छात्रों को नहीं आते हैं तो वो बहाना बनाते हैं। क्लास में भी प्रोफेसर जब सवाल पूछते हैं तो कुछ लोग हैं जो अध्ययन नहीं करते, उनको तो सवाल का जवाब नहीं आता, तो वो बहाने बनाते हैं। ऐसा ही ये बहाना है। एक सभ्यता होती है, राष्ट्रीय अध्यक्ष पूछ रहा है, आप बनना चाहते हो तो उत्तर दो।
राजीव जी।
Sir, it is often said from the government side that some ideological backing is there to the farmers' movement. So What step government has taken to segregate these ideological backing people with ideological background backing these farmers from the genuine farmers?
See, farmers have, have been allowed peaceful protest all these days, and government has not interfered in any, any way of protest.
Vikas ji,
Prakash ji, मेरा सवाल है कि हालांकि बार-बार congress ये बात कहती है और आज फिर rahul gandhi ने दोहराया और कहा कि पिछले 6-7 वर्षों में 3-4 बड़े उद्योगपतियों के हवाले देश कर दिया गया है, अब जो खेती बची थी उसमें भी मोनोपोली लाने की कोशिश की जा रही है।
ये तो हद है। मोनोपोली तो एक परिवार की थी 50 साल, वो जनता ने उखाड़ फेंक दी और अब 125 करोड़ जनता मालिक है इस देश की। कहां मोनोपोली दिखती है उनको? उनकी मोनोपोली गई, इसका दुख है, इसकी टीज है और इसके कारण rahul gandhi ऐसी भाषा बोलते हैं।
सर, एनजीए ने कहा है कि WhatsApp manipulation, sorry, TRP manipulation जो है व्हाट्सएप मैसेजेस, तो उसके बारे में आप
वो आज का अभी विषय नहीं, वो मैं आईएनबी में आओ, हम जरूर आपको बताएंगे।
But sir, will you come up with certain guidelines for that? Because I mean, for the TRP manipulation.
वो जरा अभी विषय आज का नहीं है।
आज
आज rahul gandhi ने जो कहा उसको वो जवाबों से भाग गए, इसलिए फिर से एक सवाल दागने का काम हम कर रहे हैं।
यही नहीं, उन्होंने कहा कि वो पक्के राष्ट्रवादी हैं, कोई शक नहीं।
कौन?
rahul gandhi।
हाँ, तो हमने कहा कहा राष्ट्रद्रोही है।
और rahul gandhi ने एक चीज और बोली है कि मीडिया और कोर्ट पर सरकार का कब्जा है।
ये तो हद है, आप ही मीडिया वाले हो, आप पर सीधा कोई आरोप लगाता है, आप कैसे सहन करते हो? मुझे तो आश्चर्य होता है कि आपको सीधा कह रहे हैं, अपने मुंह पर कह रहे हैं कि आप, आपका तो कुछ चलता नहीं, आप पर जो फोर्सेस काम करते हैं, कौन से फोर्सेस आप पर काम करते हैं? हर समाचार पत्र अपने तरीके से लिखता है, हर चैनल अपने तरीके से न्यूज दिखाता है, हर कोई अपने तरीके से कमेंट करता है, कुछ तो आपस में भी झगड़ते हैं, तो सब आजादी है।
One more question. Former Agriculture Minister Sharad Pawar has said that government should appoint truly independent persons as an interlocutor or experts in the SC point, uh, uh, set ordered panel.
Sharad Pawar ने खुद एपीएमसी, जब वो कृषि मंत्री थे तो एपीएमसी कानून में बदलाव करने का मॉडल कानून तैयार किया था और सभी मुख्यमंत्रियों को पत्र लिखा था कि इस कानून का मॉडल कानून के तहत अपने राज्य में कानून बनाइए। दूसरा, शरद पवार ने उस समय कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का कानून का पुरस्कार भी किया और महाराष्ट्र में दोनों कानून मंजूर है।
ओके।
Passion for agriculture और फार्मर।
वो उनका बैस्टियन बैस्टियन कभी रहा ही नहीं। किसान अगर congress के साथ होता तो congress की ये दुर्दशा थोड़ी होती कि ऑपोजिशन पार्टी के लिए जो ऑफिशियल फिगर चाहिए वो भी नहीं रीच करते, दो बार, एक बार नहीं।
रविंद्र जी, रविंद्र जी,
सर, rahul gandhi पर ही अगर है तो उन्होंने, आपने चीन पर जवाब दिया है, लेकिन उन्होंने एक बड़ा महत्वपूर्ण बात बोली है कि डोकलाम और लद्दाख टेस्टिंग है चीन का, वो ताक में है। मैं, मैं सरकार को अलर्ट कर रहा हूँ कि हिंदुस्तान की रक्षा करना है, लेकिन आप कुछ कर नहीं पा रहे हैं। rahul gandhi आपको अलर्ट कर रहे हैं।
हमारे सेना की बहादुरी पर किसी को भी संशय नहीं है और उनको पूरी आज़ादी होती है मोदी सरकार में कि ऐसे प्रसंगों में क्या करना है ये तय करने का। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, जैसे मैंने कहा, अक्साई चीन congress ने दिया, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की सदस्यता congress ने दी, जो बहुत सारे अरुणाचल और बाकी राज्यों में जो प्रदेश चीन के पास गए हैं 2008 तक, वो congress ने दी और congress ने उनसे पैसे लिए अपने प्राइवेट ट्रस्ट के लिए। उनके दूतावास में जाकर, दूतावास के घर जाकर, जब भारत तनाव में चीन के साथ चल रहा है तब वो दूतावास के घर जाकर बैठते हैं, तो यही congress का परिचय है।
अहमद जी, एक मिनट, अहमद जी।
सर, सर, अ, एक प्रश्न अलग से भी लेंगे क्या मंत्रालय का?
नको, अभी बाद में तो मैं मिलूंगा ना।
नहीं। सर, ओटीटी पर।
सर, rahul gandhi ने ये भी कहा है कि ये तीन कानून जो है वो हिंदुस्तान के किसान को खत्म करने के लिए क्या कहेंगे?
ये तीनों कानून किसान की मांग पर तैयार हुए हैं। किसानों की 40 साल से मांग थी कि एपीएमसी से हमें मुक्ति दो, हमें दूसरा दरवाजा खोल कर दो, और वही किया है इस कानून ने। कानून का किसानों का मांग था कि जब किल्लत के दिन होते थे तब अत्यावश्यक कृषि कानून था, वो आप क्यों लागू कर रहे हो, को आयात निर्यात को खेल कर रहे हो, तो ये किसानों की मांग थी। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पंजाब में अमरिंदर सिंह जी ने ही शुरुआत की और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की शुरुआत करने के बाद कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में आज 15 राज्यों में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के कानून अलाउड है। तो ये करे एक और बोले दूसरा, तो ऐसे का कोई वजन नहीं रहता। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
धन्यवाद ना भी, बाकी मैं हूं। क्या ऐसा है, न्यूज जैसे जैसे तैयार होगी आपको मिलती रहेगी।
आइए।
सर, ये हमें सवाल पूछा, तापिर गांव ने भी कुछ कहा है अरुणाचल पे।